Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी पाँच मिनट में बनने वाली बहुत ही चटपटी मटर की चाट। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। मटर की चाट बनाने के लिए यहाँ पर हमने एक कटोरी मटर को रात भर पानी में भिगो के रखा हुआ है। आप देख सकते हैं कि जो मटर है वो अच्छे से भीग चुका है। तो अब जो इसका पानी है उसे हम निकाल देंगे और इसे हम एक कुकर में डाल देंगे। ये देखिए, इस तरह से हम इसे कुकर में डालेंगे और जितना हमने मटर लिया हुआ है उतनी ही क्वांटिटी में हम इसमें पानी डालेंगे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। तो ये देखिए, हमने इसमें पानी डाल दिया हुआ है। एक गिलास के जितना नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। और कुकर का ढक्कन बंद करके हम इसे चार सीटी आने तक पका लेंगे। तीन सीटी आने के बाद आप इसे खोल के चेक कर लें। अगर आपको लग रहा है कि मटर अभी अच्छे से नहीं पकी है तो थोड़ी देर और पका लें। ध्यान रखें मटर को बहुत ज़्यादा नहीं गलाना है। तो ये देखिए, चार सीटी आने तक मैंने इसे पका लिया हुआ है। अब हम चेक कर लेते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे कि हमारी जो मटर है वो अच्छे से पक चुकी है। बस इसी तरीके से हमें इसे पकाना था और पानी बिल्कुल बिल्कुल इसमें परफेक्ट है, हमें पानी निकालने की ज़रूरत नहीं है। इसे हम एक बाउल में डालेंगे। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच चाट मसाला पाउडर, आधा चम्मच आमचूर का पाउडर डालेंगे जो कि अच्छी सी खटास देगा। अब हम इसमें बारीक कटे हुए टमाटर और प्याज डाल देंगे। थोड़ी सी हम बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। अब हम इसमें थोड़ा सा काला नमक डालेंगे। ऊपर से दो चम्मच हम इसमें इमली की खट्टी मीठी चटनी डालेंगे, जिससे कि इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। एक चम्मच हम इसमें हरे धनिया की चटनी डालेंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही झटपट ये चाट बन के तैयार हो जाती है और बिना तेल का इस्तेमाल किए ही ये बहुत अच्छी चाट बनती है। तो एक बार आप इस तरीके से इस चाट को ज़रूर ट्राई करिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। तो ये देखिए, अब हम चाट को सर्व कर लेंगे। तो इसे हमने एक सर्विंग प्लेट पे निकाला हुआ है। ऊपर से हम इसमें बारीक कटे हुए प्याज और टमाटर डाल देंगे, हरी मिर्च डाल देंगे, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, इमली की खट्टी मीठी चटनी डालेंगे। चटनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी डाल सकते हैं। हरी चटनी डाल देंगे। ऊपर से हम इसमें थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर और जीरा पाउडर डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, जिससे कि देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो ये लीजिए हमारी बहुत ही टेस्टी चटपटी झटपट पाँच मिनट में बनने वाली मटर की चाट बनके तैयार है। आई होप कि आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।